इस क्वेश्चन में हमें f x गिवन है, g x गिवन है, हमें एफ प्लस जी निकालना है। एफ प्लस जी के लिए मैं f x और g x की वैल्यू ऐड कर देता हूँ। ये मेरा आ जाएगा x square plus two x plus one. F plus g ये आ गया मेरा। एफ माइनस जी के लिए मैं f x और g x की वैल्यू सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ, तो एफ माइनस जी आ जाएगा मेरा कुछ ऐसे। अब एफ इंटू जी निकाल रहे हैं। fg के लिए मैं यहाँ पे f x और g x की वैल्यू मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ये मेरा आ जाएगा कुछ ऐसे two x cube plus x square. अब मुझे एफ बाई जी निकालना है। एफ बाई जी के लिए हम एक चीज़ ध्यान रखते हैं, जो मेरा डिनोमिनेटर होता है वो ज़ीरो नहीं होना चाहिए, यानी यहाँ पे जो डिनोमिनेटर आया मेरा टू एक्स प्लस वन, ये ज़ीरो नहीं होना चाहिए। इसका मतलब मेरे एक्स की वैल्यू माइनस हाफ नहीं होनी चाहिए। तो एफ बाई जी आएगा मेरा x square divide by two x plus one, जहाँ पे x is not equal to minus one by two.